झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम में नक्सली हमला हुआ है। यहाँ के गोइलकेरा के झिलरुआ में नक्सलियों ने भाजपा के पूर्व विधायक गुरुचरण नायक पर हमला किया है। हमले में विधायक बाल बाल बचे हैं। उनके दो बॉडीगार्ड की हत्या कर दी गई है। नायक ने भागकर अपनी जान बचाई है। बताया जा रहा है कि एक फुटबॉल मैच में बतौर मुख्य अतिथि पूर्व विधायक गुरुचरण पहुँचे थे। इससे पहले विधायक रहने के दौरान भी नक्सलियों के हमले में गुरुचरण बचे थे। पश्चिमी सिंहभूम जिले के आनंदपुर प्रखंड में एक स्कूल भवन का उद्घाटन व सड़क का शिलान्यास करने गए गुरुचरण पर एक घंटे के अंदर दो बार हमला किया गया था। विधायक की सुरक्षा के में साथ में गई पुलिस के साथ नक्सलियों की करीब डेढ़ घंटे तक फायरिंग हुई थी। हालाँकि घटना में कोई हताहत नहीं हुआ था। हमले की पहली घटना आनंदपुर प्रखंड के नक्सलग्रस्त हरता गाँव में हुई थी। दूसरी बार खटांगबेड़ा गाँव में नक्सलियों ने हमला किया था। गुरुचरण नायक हरता गाँव में स्कूल भवन का उद्घाटन करने व बच्चों को पुरस्कार वितरित करने के बाद भाषण दे रहे थे कि अचानक समीप के जंगल से फायरिंग की आवाज़ सुनाई दी। एक के बाद एक आठ फायरिंग की आवाज़ सुनते ही विधायक को खतरे का आभास हुआ और वे भाषण बंद कर पैदल ही सुरक्षा कर्मियों के साथ खटांग बेड़ा गाँव की ओर निकल गए थे। हरता से पाँच किलोमीटर तक पैदल चलते हुए विधायक और उनके अंगरक्षक मनोहरपुर रोबेकेरा मुख्य सड़क पर स्थित खटांग बेड़ा गाँव पहुँचे। पीछे से उनकी स्कॉर्पियो गाड़ी व स्कॉट कर रही पुलिस भी वहाँ पहुँची। खटांग बेड़ा में उन्हें खटांग बेड़ा हरता सड़क निर्माण की आधारशिला रखनी थी। जैसे ही नारियल फोड़कर शिलान्यास की प्रक्रिया शुरू करनी चाहिए, नक्सलियों की ओर से फिर से ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू हो गई। पुलिस व उनके अंगरक्षकों ने तुरंत मोर्चा संभालते हुए जवाबी फायरिंग शुरू कर दी थी। मौके की नजाकत को भांपते हुए विधायक जमीन पर लेट गए और किसी तरह रेंगते हुए अपनी गाड़ी की तरफ गए। इसी बीच नक्सलियों की ओर से फायरिंग और तेज हो गई। खतरा बढ़ता देख सुरक्षा कर्मियों ने उन्हें मोटरसाइकिल पर बैठाकर आठ किलोमीटर दूर आनंदपुर स्थित सीआरपीएफ कैंप तक पहुंचाया। इससे उनकी जान बच सकी थी।